नमस्कार दोस्तों, स्टार आईक्यू में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज है 4 अक्टूबर और 4 अक्टूबर 2020 के हरियाणा करंट अफेयर इस वीडियो में प्यारे बच्चों हम पढ़ेंगे। अगर आपने अभी तक स्टार आईक्यू यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आज शाम को सही 7 बजे मैं आप लोगों के लिए एक लाइव सेशन लेके आने वाला हूं, जिसमें मैं आपको चर्चा करने वाला हूं आपके साथ में जनवरी से लेकर सितंबर महीने के 9 महीने के हरियाणा करंट अफेयर। अब तक आपने जो क्वेश्चन पढ़े हैं उनमें से फिल्टर किए हुए ऐसे क्वेश्चन जो शायद एग्जाम में टल नहीं सकते, जो इंपॉर्टेंट लग रहे हैं मुझे बहुत ज्यादा, उनका हम लोग डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। शाम को सही 7 बजे से लेके ये वीडियो 12 बजे तक होने वाला है, ठीक है। और जैसे ही 12 बजेंगे तारीख आ जाएगी 5 अक्टूबर, और 5 अक्टूबर आते ही आप मुझे विश कर ही दीजिएगा हैप्पी बर्थडे टू यू, ठीक है। खैर मजाक की बातें हुई। और सभी के सभी लेक्चर्स का पीडीएफ फाइल अगर आपको चाहिए तो कहां से अवेलेबल होगा आपको, star IQ PDF Telegram channel है, यहां से, ठीक है। अच्छा, एक बात है हिदायत के रूप में, प्लीज आज अपना इंटरनेट जरूर बचा के रख लेना, और एक्स्ट्रा पैक 10-20 रुपए वाला खरीदना चाहते हैं तो वो तो आप पहले से बंदोबस्त जरूर रख लेना भाई आज। चलो जी आगे बढ़ते हैं हम लोग। और कल मैंने आपसे सवाल पूछा था, उसका सही जवाब क्या है, हरियाणा के किस गांव में देश का पहला पोल्ट्री वेस्ट बायोगैस प्लांट बनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था आपका गांगोली, ठीक है। आप बच्चों ने इसका जवाब दे ही दिया है, विस्तार से भी आप लोगों ने बता दिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। तो पिछले साल के मुकाबले हरियाणा के कितने, हरियाणा में कितने गुना अधिक फायर लोकेशन जो है वो दर्ज हुई है? तो पिछले साल के मुकाबले हरियाणा के अंदर जो है वो 6 गुना ज्यादा, पिछले साल के मुकाबले हरियाणा में 6 गुना ज्यादा फायर लोकेशन दर्ज हुई है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अच्छा, हरियाणा के अंदर प्रदूषण का जो लेवल है, पॉल्यूशन का जो लेवल है वो तेजी से बढ़ रहा है अब, जिसमें यमुनानगर, चरखी दादरी और फतेहाबाद जो है यहाँ का पॉल्यूशन लेवल तो बिल्कुल पुअर कंडीशन तक जा चुका है आपका। हरियाणा के बाकी 18 जिले ऐसे हैं जहां पे मीडियम सा ही लेवल है, ठीक है। और पंचकुला के अंदर थोड़ा सा, थोड़ा कम है, यूं कहिएगा सबसे कम पंचकुला के अंदर ही है प्रदूषण का लेवल फिलहाल के लिए। बाकी जितने भी हैं आपके से यमुनानगर, चरखी दादरी, फरीदाबाद में तो सबसे ज्यादा हो चुका है फिलहाल के लिए। और इसी साल में जो है 5 अप्रैल को हरियाणा के अंदर जो ज्यादातर जिले थे जिनके अंदर प्रदूषण लेवल कम ही था, एक नंबर होता है आपका एसक्यूआई जिसके तहत हंड्रेड का 100 से नीचे ही था, जैसे पंचकुला का फिलहाल 69 है अभी, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे देखने को मिल रहा है कि 2 अक्टूबर को जब ये चेक किया गया तो ये बहुत ज्यादा आगे बढ़ चुका है। 2 अक्टूबर को 2 से 3 गुना गया आगे, क्योंकि उसका सीधा सा रीजन एक तो पराली वगैरह वाला भी अभी सामने हमें दिख ही रहा है, ठीक है। ये आंकड़े आपको मैं दिखा देता हूं, जैसे 2 अक्टूबर के और 5 अप्रैल के आंकड़ों में जो है फर्क आपको नजर आ ही रहा होगा।
आगे बढ़ते हैं तो हरियाणा में अब मॉडल संस्कृति स्कूलों का नाम बदल के क्या रखा जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। हरियाणा के अंदर मॉडल संस्कृति स्कूलों का नाम बदलकर राजकीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय, state model cultural senior secondary school, ये नाम रखा जाएगा। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अच्छा, दूसरी बात यह है कि विद्यालय का जितना भी मैनेजमेंट है उसके लिए भी एक नई कमेटी बनाने की जो है वो कवायद चल रही है, अलग से मैनेजमेंट। आप सभी को पता है कि हरियाणा में संस्कृति स्कूल जो है ये खोले जा रहे हैं और इस संस्कृति स्कूल के तहत होगा क्या आपका कि पूरा का पूरा स्कूल जो है वो एक बैगलेस कंसेप्ट की तरफ जाएगा, 100% इंग्लिश मीडियम स्कूल की तरफ जाएगा, ठीक है। और स्टार्टिंग में जो है इसकी कोशिश कितनी की गई है, स्टार्टिंग में आपको मैंने बताया था 128 के आसपास स्कूल जो है वो आपके संस्कृति मॉडल स्कूल जो है उनको बनाने की कोशिश की गई थी। अभी इसको और आगे भी बढ़ाया जाएगा और हरियाणा के अंदर जो है तकरीबन 1136 स्कूलों को मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक स्कूल बनाए जा रहे हैं, उनको कोशिश की जा रहा है बदलने की, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं तो हाल ही में किस जिले को डस्टबिन मुक्त करने का फैसला लिया गया है? Which district has recently decided to free dustbin? Dustbin free district जो है ये रोहतक को करने का फैसला लिया गया है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक रहेगा। अब सर डस्टबिन फ्री करने कर देंगे तो मतलब कचरा कैसे होगा, मतलब उसको कैसे कंट्रोल करेंगे, तो उसके लिए छोटे छोटे ई रिक्शा जो है ये लगाए गए हैं। अच्छा सर, ये डस्टबिन फ्री करने का सीधा सा लक्ष्य क्या है, क्योंकि जहां पे भी डस्टबिन रखे गए हैं ना उनको हटाने के आदेश इसलिए दे दिए क्योंकि ज्यादा डस्टबिन होते हैं उनके पास ही ज्यादातर कचरा बिखरा पड़ा रहता है और इसी वजह से जो है निगम को कहा गया है कि सारे के सारे ये डस्टबिन हटा दिए जाएं, छोटे छोटे ई रिक्शा आए उनके अंदर कचरा तुरंत साफ सफाई करके जो है ले जाया जाए वहां से। और पिछली बार जो है हमारी इस स्वच्छता रैंकिंग के अंदर जो है वो 35वें रैंक थी और प्रदेश के अंदर दूसरी, पहली करनाल, दूसरा आपका रोहतक था। तो इस बार कोशिश की जाएगी कि इसको थोड़ी रैंकिंग है उसको सुधारा जा सके, ठीक है। और शहर के अंदर हर दिन लगभग 150 टन कचरा निकलता है, जिसमें से 80% कचरा जो है वो मिक्स होता है, आपका गीला सूखा सारा मिक्स ही होता है। तो स्वच्छता सर्वेक्षण में घरों से जो सूखा और गीला कूड़ा है उनको अलग-अलग तरीके से निकाल के जो है उनको एक निर्धारण करने का काम करेगा रोहतक का नगर निगम। रोहतक जो है, रोहतक चारों तरफ से ही जिलों से घिरा हुआ है, मतलब किसी राज्य से टच नहीं होता है ये। उत्तर में इसके जींद है, पूर्व में सोनीपत है, पश्चिम में भिवानी है, दक्षिण में झज्जर है, ठीक है, उत्तर पश्चिम में हिसार और दक्षिण पश्चिम में बहादुरगढ़ आता है इसके। 1140 में यहाँ पे दीनी मस्जिद बनी थी। खोखरा कोट टीले की खुदाई से बौद्ध मूर्तियों के अवशेष मिले हैं, इसे रोहतासगढ़ भी कहते हैं। और यहाँ पे महाभारत काल से नकुल ने रोहतक पे विजय प्राप्त की थी और फिर सिरसा गए थे वो, ठीक है। और इस क्षेत्र में जो है भगवान कार्तिकेय की पूजा हुआ करती थी उस समय में, ठीक है। हाल ही में हरियाणा के किस यूनिवर्सिटी ने 1,80,000 ई-बुक्स उपलब्ध करवाई है? अब इस ई बुक्स का मतलब क्या होता है, सॉफ्ट कॉपी आप सभी समझ ही गए होंगे। तो इस यूनिवर्सिटी का नाम है GJU, यानी कि Guru Jambheshwar university of science and technology.
देखो हरियाणा के अंदर ये जो GJU यूनिवर्सिटी है हिसार में है और इसके अंदर लाइब्रेरी जो है वो भी काफी हद तक सुंदर है। इस लाइब्रेरी में तकरीबन 1,15,000 के आसपास किताबें हैं, ऑफलाइन मोड में या हार्ड कॉपी रूप में है। लेकिन कोविड नाइन्टीन के टाइम में कोई भी स्टूडेंट ने इन किताबों का लाभ तो उठाया नहीं, तो किया क्या यूनिवर्सिटी ने, ई डेटाबेस तैयार कर दिया। इन किताबों को जो है एक लाख अस्सी किताबों को तकरीबन जो है ई डेटाबेस के रूप में स्टूडेंट को प्रोवाइड करना शुरू कर दिया। और के तहत जो है इसके अलावा जो है कुछ वीडियोस वगैरह का भी कंसेप्ट रखा है। अठारह हजार के आसपास वीडियो भी जो है वो आपके एक national programme on technology enhanced learning एक आपका पोर्टल है, वहां पे जो है अपलोड करने की कोशिश जो है की जा रही है। तो बात करता हूं मैं GJU की, और GJU जो है इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी और वीसी का नाम है प्रोफेसर टंकेश्वर कुमार। हाल ही में हरियाणा के किस जिले में स्वागत पट तैयार किया गया है? स्वागत पट जो आपका ये स्वागत पट तैयार किया गया है अभी हाल ही में किस जिले में? सोनीपत में किया गया है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और यह जो है स्वागत पट है आपका, इसको भगवान परशुराम का स्मारक भी जो है इसके साथ में तैयार होगा। इस स्मारक पे दस लाख रुपए खर्च होंगे और इसको पट तैयार करने में तकरीबन एक लाख बीस हजार रुपए जो है वो खर्च हुए हैं। सोनीपत रोड पे जो टी पॉइंट है उसके पास में ये स्वागत पट तैयार किया गया है, बनवाया गया है। अगर कोई सोनीपत से है तो उसको शायद ये देख भी लेगा वो बच्चा। और बात सोनीपत की हो रही है, इसकी स्थापना बाईस दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर को हुई है। जिस टाइम ये बना था उस टाइम पे गोहाना और सोनीपत दो तहसीलें थी। इतिहासकारों के अनुसार पंद्रह सौ ईसा पूर्व इस नगर की स्थापना आर्यों द्वारा की गई थी और इसका नाम राजा सेन के द्वारा पड़ा है सोनपत, और बाद में इसका नाम हो गया सोनीपत। साइकिल उद्योग के लिए आप सभी को पता है बहुत फेमस है। महाभारत काल में इस नगर को स्वर्ण प्रस्थ के नाम से पुकारा जाता था, ठीक है। बारह सौ के ग्रीक जो अवशेष है वो भी मिले हैं यहाँ पे, ठीक है। और दूसरी बात है आपका कि सोनीपत है उसको हरियाणा की एजुकेशन सिटी के नाम से भी हम लोग पुकारा करते हैं। हाल ही में किस संस्था ने ड्रग्स विक्रेताओं पर एक खास स्टडी की है? ड्रग्स विक्रेताओं पर एक खास स्टडी की है अभी हाल ही में। इस संस्थान का नाम है आईआईएम रोहतक, ठीक है। डी ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक रहेगा इस क्वेश्चन का हमारा। देखो इसके अकॉर्डिंग क्या है कि आठ सौ बहत्तर ड्रग्स विक्रेताओं पर आईआईएम रोहतक ने स्टडी की, जिसमें से पचासी परसेंटेज ये लोग मानते हैं कि नशीली दवाओं को बढ़ावा देने के लिए जो म्यूजिक इंडस्ट्रीज है, म्यूजिक के अंदर जितने भी ये गाने वगैरह पंजाबी वगैरह बनते हैं, इससे ड्रग्स की खपत जो है बहुत ज्यादा बढ़ी है। अस्सी परसेंट के आसपास लोग उन्यासी पॉइंट तीन छह परसेंटेज ये मानते हैं कि फिल्मों से जो है ड्रग्स की खपत बहुत बड़ी है। अठहत्तर परसेंट के आसपास लोग ये मानते हैं कि ड्रग्स का सेवन कर मतलब खुद ही करते रहते हैं, फिर बाद में दोस्त और परिवारों को लत लगा दी इसकी। और छप्पन परसेंट के आसपास लोग ये मानते हैं कि जो रोज लेते थे फिर वो धीरे धीरे बेचने भी लग गए इसको, ठीक है। 86% ये मानते हैं ड्रग सप्लायर जो है तस्करी में ही फंस गए वो, ठीक है। और 83% लोग ये मानते हैं कि पाकिस्तान से सबसे ज्यादा चोरी छिपे ड्रग्स आते हैं, ठीक है। तो खैर मानना जो भी हो, लेकिन ड्रग्स का एक रिपोर्ट है या यूं कहिएगा बहुत ऐसा मेरा मानना है, अगर मेरे से भी सर्वे में हिस्सा लेते तो शायद ये फिल्म इंडस्ट्री या, या म्यूजिक इंडस्ट्रीज की वजह से जो है थोड़ा हद तक बढ़ा है। कई सारे मैंने ऐसे गाने देखे हैं जहाँ पे ड्रग्स पीते दिखाते, मतलब दिखाया गया है, और एक कच्ची उम्र में कोई बच्चा देखता है तो उस पर ये इम्पैक्ट पड़ता है, नेगेटिव वाला इम्पैक्ट पड़ता है एक प्रकार का। खैर आईआईएम रोहतक जो है इसका फुल फॉर्म है Indian Institute of Management Rohtak, और इसकी स्थापना 2009-10 के दौरान हुई थी। मैं आपको बता देता हूं भारत का सबसे बेस्ट आईआईएम है अहमदाबाद में, 2 नंबर पे है बेंगलुरु, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो हरियाणा में कोरोना टेस्ट पेड होने के बाद में कितने प्रतिशत जांच जो है घट गई है? पैसे लोगे तो कौन कहां टेस्ट करवाने आएगा। 10% जांच जो है लोग घट गई है, ठीक है, कोविड नाइनटीन की। और अगर देखा जाए तो देखो सरकारी अस्पताल में 20 सितंबर से कोरोना जांच पर जो है वो चार्ज लागू कर दिए गए थे, इससे पहले फ्री था। और उन 13 दिनों में जो है 3,22,111 जांचें हुई थी जब ये टेस्ट शुरू हुए थे, और इसमें से 21,771 लोग पॉजिटिव मिले, यानी कि लगभग 6.75%। जबकि इससे पहले 6 से 19 सितंबर के 13 दिनों में जो है वो 3,56,884 जांच हुई, ठीक है। तकरीबन मतलब कहिएगा आप लोग कितने, 9.69% लोग जो है पॉजिटिव आए थे। तो आप देख सकते हैं कि 6 से 19 में जो है जांच इतनी हुई, मरीज इतने मिले। 20 से 2 के बीच में जांच इतनी हुई और मरीज इतने मिले। लोग जांच ही करवाने नहीं आ रहे हैं भाई, ठीक है। और एक बात आपको मैंने कल बताई थी ना, 3 टेस्ट होते हैं आरटीपीसीआर, ठीक है। आरटीपीसीआर का रेट अब कितना कर दिया है, 1200। स्टार्टिंग में 2400 था, फिर 1600 और अब 400 घटा के 1200 कर दिया। एंटीजन का कितना है, 650 है, और एंटीबॉडी का कितना है, 250। इसको हम लोग एलिजा टेस्ट भी कहते हैं। हरियाणा के किस जिले में 10 किलोमीटर लंबे साइकिल ट्रैक की शुरुआत की गई है? हरियाणा के किस जिले में 10 किलोमीटर लंबे साइकिल ट्रैक की शुरुआत की गई है? तो ये की गई है प्यारे बच्चों गुरुग्राम के अंदर। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। 10 किलोमीटर लंबे साइक्लो, साइक्लोथॉन का जो है वो आयोजन किया गया है और नेताजी सुभाष चंद्र बोस मार्ग से दोनों साइड पर साइकिल ट्रैक जो है ये बनाया गया है, ठीक है। और इस कार्यक्रम में विशेष रूप से रामधुन तथा देशभक्ति के गीत जो है प्रस्तुत किए गए जब इस कार्यक्रम को शुरुआत किया गया था, ठीक है। नगरवासियों के लिए साइकिल ट्रैक बनाया ताकि वो अपने भ्रमण के लिए रोज इधर उधर घूमे आंडे फिरे तो दिक्कत ना आए उन्हें। गुरुग्राम की बात करें, इसकी स्थापना 1 नवंबर 1966 को हुई थी। महाभारत काल से इसका नाम गुरुग्राम ही था, बाद में गुड़गांव पड़ा। 2016 में हमारे खट्टर साहब आए, इन्होंने 2016 में दोबारा इसका नाम गुरुग्राम कर दिया। गुड़गांव जो है वो भारत में प्रति व्यक्ति आय में चंडीगढ़ और मुंबई के बाद में तीसरा स्थान रखता है और पूरे भारत भर में गुरुग्राम जो है एक ऐसा शहर है जिसके प्रत्येक घर में बिजली आपूर्ति करवाई जाती है।
आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो हरियाणा के किस जिले में कंटेनर डिपो और रेल कोच फैक्ट्री का निर्माण किया जाएगा? कंटेनर डिपो और रेल कोच फैक्ट्री का निर्माण जो है वो कहां किया जाएगा? अभी सोनीपत में किया जाएगा। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। Container depot, container corporation of India Kanor को बोलते हैं जिसको, जिसमें सतासठ एकड़ जमीन पर डिपो बनाया गया है और यहाँ पे मालवाहक ट्रेन है, इंडस्ट्रियल का जो भी सामान है दुनिया का वो किसी भी कोने पे लाया ले जाया जा सकता है। इसके तहत फिर तकरीबन साढ़े चार सौ करोड़ रुपए जो है इस डिपो के निर्माण पे खर्च किए गए हैं और पैंसठ एकड़ जमीन में रेल कोच जो आपका फैक्ट्री है उसका निर्माण कार्य अभी वर्तमान में किया जा रहा है। और साढ़े नौ हजार जो है उससे भी अधिक छोटे-छोटे उद्योग जो हैं देश विदेश के वो जाने जाते हैं और वो सारे इससे लिंक हो जाएंगे फिर एक साथ में, जो माल भेजना हो ले जाना हो उससे बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। रेलवे बोर्ड के सीईओ का नाम अगर आपको मैं बताता हूं तो क्या है, विनोद कुमार यादव है। ये पहले सीईओ है रेलवे बोर्ड के, अध्यक्ष भी विनोद कुमार यादव ही है, ठीक है। हरियाणा के किस यूनिवर्सिटी में खिलाड़ियों को क्रेडिट बेस पर परीक्षाओं में छूट दी जाएगी? तो क्रेडिट बेस पर परीक्षाओं में छूट दी जाएगी। इस यूनिवर्सिटी का नाम क्या है भाई? इस यूनिवर्सिटी का नाम है चौधरी रणबीर सिंह विश्वविद्यालय। चौधरी रणबीर सिंह विश्वविद्यालय, बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। चौधरी रणबीर सिंह यूनिवर्सिटी के जो कुलपति है, वीसी है, प्रोफेसर आरबी सोलंकी है, उन्होंने स्पोर्ट्स विद्यार्थियों के लिए ये नई शिक्षा पॉलिसी है उसके लिए क्रेडिट दिया जाएगा। कोई भी अगर राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी किसी एग्जाम में रह जाता है तो उसके द्वारा कोच से ली गई ट्रेनिंग व हाजिरी के आधार पे ही उसको क्रेडिट दिया जाएगा और वह परीक्षा को पास कर पाएगा। यानी उसके चार क्रेडिट है तो उसको एक भी पेपर न देने की जो है छूट मिल जाएगी, मतलब वो कोई पेपर नहीं देगा तो भी प्रमोट कर देंगे उससे बाद में, क्योंकि बेचारा खेलेगा पढ़ेगा वो तो बात जाहिर सी है। ये किसके तर्ज पे किया गया सर? जेएनयू के, जवाहरलाल नेहरू जो है ना उसके तर्ज पे ही। जेएनयू में आर्मी वालों को कमीशन मिलने पर परीक्षा की छूट दी जाती है और, और वहां खिलाड़ियों को मिल सकेगी, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे खिलाड़ियों को मिलेगी उसके ऐसे ऐसे कंपैरिजन में। और मैं बात कर रहा हूं चौधरी रणवीर सिंह जो यूनिवर्सिटी है इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 2014 में हुई थी, ठीक है। चलिए इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। पर आपके लिए क्वेश्चन है कि डेंगू मरीजों को सिंगल डोनर प्लेटलेट्स देने वाला हरियाणा उत्तरी क्षेत्र में कौन सा राज्य बना है? पहला है, दूसरा है, तीसरा है, सातवां है। क्या होता है ये डेंगू और किससे फैलता है डेंगू बताइएगा, और ये प्लेटलेट्स वगैरह क्या होते हैं बताइए आप लोग इसके बारे में विस्तार से। लेक्चर तो समाप्त होता है पर शाम को सात बजे देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। फेसबुक पे मेरी आईडी है साइंटिस्ट Er_Sunil से, तो आप मुझे टैग करके भी प्लीज फेसबुक पे जरूर लगाइएगा, मुझे अच्छा लगेगा। इंस्टाग्राम वगैरह जहां पे भी शेयर करते हैं करिएगा। धन्यवाद।